हेलो फ्रेंड्स आज मैं नए वीडियों के साथ आपका स्वागत करती हूँ मैं हूँ नीतू और नीतु पक्वान में आपका स्वागत है अक्सर हमारे घरों में थोड़े से चावल और रोटी बच्छी जाते हैं तो इसी तरह अगर आपके पास थोड़े से उबले चनी बच गए हैं और समझ में नहीं आ रहा है कि चनी का क्या करें तो ये रेसिपी ट्राई करें मेरे पास भी थोड़े से उबले हुए चनी मटर बच गए थे तो मैंने क्या क्या बताती हूँ चलिए शुरू करते हैं पहले तो एक कडाही में तेल गर्म कर लेंगे जीरा डालेंगे जीरा चतकने के बार उसमें हींग डालेंगे साथ में एक हरी मिर्च डाल देंगे और मिर्च को चलाते हुए भूनेंगे वो भून जाने के बाद उसमें कटे हुए फ्याज जालेंगे फ्याज को अच्छी तरह से चलाते हुए हलका गुलाबी होने तक भूनेंगे भून जाने के बाद उसमें आधा चमच अधरक लसुन का पेस्ट भूनेंगे अद्रक लसुन का पेस्ट भी भून जाने के बाद उसमें एक चौथाई चमच हल्दी पौडर डालेंगे एक चौथाई चमच जीरा पौडर और आधा चमच धनिया पौडर डालकर उसमें थोड़ा सा पानी मिलाएंगे अच्छी तरह से चलाते हुए भूनेंगे थूर्फाट मात्य स्वी और तमाज़र को चलाते हुए पकाएंगे शाथ में ठकन ठक देंगे ता कि अच्छी तरह से टवाटर गल जाये kun यह चौडर ठकचुपा है तो टमाज़र कमच है व्यंकाद साथ ही शूर्फाट बड़ चम को सकते हैं और इस दोनों मसाले को भी अच्छे तरह से पूल लेंगे आलू को मिक्स करेंगे wille हाथ से मसलते हुए मिक्स कर लेंगे और बाची हुए चनहीं और मतर को भी उसमें मिला लेंगे अब इन तीनों को मिला लएने स्प्रेचुला की मदद से आलू को तोड़ते हुए इसे अच्छे तरह से इसे चलाते हुए मिला लेंगे फ्रेंड्स यदि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लग रही है तो लाइक करना ना भूगेगा और नए तो सब्स्राइब चलूर कर दीजिएगा इसे थोड़ी दे लिए तो मैंने एक कप पानी डाल दिया है इसे चलाते हुए फिर से मिला लेंगे उबालाने के लिए धकन फिर से बंद कर देंगे दो मिनट के बाद उबाला चुका है इसे इस पेचुला की मदद से अच्छी तरह से चलाते हुए मिला लेंगे तो ये छोले बनकर त्यार ह हो गए हैं यह बहुत मज़ेदार टेस्टी सब्जी त्यार है तो इसे और भी टेस्टी और चत्पटी बनाने के लिए उपर से हम कटे हुए धनिया पत्ते से गारीश कर लेंगे अब यह टेस्टी सब्जी पूरी तरह से त्यार हो गई है तो अब गैस बंद कर देंगे अब इसे हम सर्व करते हैं इसे हम पराठा या रोटी या चावल के साथ खा सकते हैं तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीटियो पर पसंद आया तो लाइक जरूर कीजएगा और पोमेंट भी कीजएगा